दिसंबर के आने से पहले 2020 सिर्फ पेंडेमिक के लिए जाना जाने वाला था, पर साल का आखिरी महीना एक ऐसी खबर लेके आया जिसे साइबर सिक्योरिटी और एस्पियोनाज की दुनिया के लोग सालों तक याद रखेंगे। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सोलरविंड्स हैक की, जिसने अमेरिका में अफरा तफरी मचा दी है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर सोलरविंड्स हैक क्या है और इसके बारे में आपको क्या पता होना चाहिए। हेलो एवरीवन, मेरा नाम गौरव शुक्ला है और Byte Gyan में आपका स्वागत है। ऑल्दो सोलरविंड्स हैक महीनों पहले शुरू हुआ था, पब्लिकली इसे उजागर होने की पहली कड़ी आई 8 दिसंबर को, जब साइबर सिक्योरिटी कंपनी FireEye ने अपने ब्लॉग पर अनाउंस किया कि वो हैक हो गई है और हैकर्स उसके प्राइज्ड हैकिंग टूल्स चुरा ले गए हैं। FireEye साइबर सिक्योरिटी दुनिया का जाना पहचाना नाम है। इनफैक्ट कंपनियां FireEye को कॉल करती हैं जब उन्हें अपनी साइबर सिक्योरिटी चेक करानी होती है या फिर वो खुद हैक हो गए होते हैं। इसलिए FireEye का खुद हैक होना एक बड़ी खबर थी और मे बी सोलरविंड्स हैकर्स की सबसे बड़ी गलती। पब्लिकली अनाउंस करने के बाद कि वो हैक हो गई है, FireEye ने वो काम स्टार्ट किया जिसमें वो माहिर है, हैक की तहकीकात। इसी इन्वेस्टिगेशन में FireEye ने पाया कि there was a backdoor in the SolarWinds software that it was using. तहकीकात से पता चला कि हैकर्स ने इसी बैकडोर का इस्तेमाल कर FireEye को हैक किया था और उसके हैकिंग टूल्स चुराए थे। FireEye ने तुरंत सोलरविंड्स और यूएस लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को खबर दी। इस वक्त तक पब्लिकली सिर्फ यही पता था कि FireEye हैक हुआ है और सोलरविंड्स हैक की खबर किसी को नहीं थी। फिर 13 दिसंबर को रॉयटर्स की न्यूज़ आई जिसमें एजेंसी ने सोर्सेस को साइट किया था और रिपोर्ट कर रही थी कि यूएस ट्रेजरी डिपार्टमेंट और कॉमर्स डिपार्टमेंट की एक एजेंसी हैक हो गई है और हैकर्स दोनों डिपार्टमेंट्स का ईमेल ट्रैफिक मॉनिटर करते पाए गए हैं। ये दोनों डिपार्टमेंट्स माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस 365 यूज़ करते हैं ईमेल्स के लिए, तो सबसे पहली उंगली उठी माइक्रोसॉफ्ट पर कि कहीं माइक्रोसॉफ्ट का सॉफ्टवेयर तो नहीं हैक हो गया। लेकिन माइक्रोसॉफ्ट पर से शक बहुत जल्दी दूर हो गया क्योंकि 13 दिसंबर की ही शाम को सोलरविंड्स और FireEye ने अनाउंस कर दिया कि सोलरविंड्स का ओरायन प्लेटफॉर्म ब्रीच हो गया है। अब बात करते हैं कि आखिर हुआ क्या था और सोलरविंड्स क्या है। सोलरविंड्स एक अमेरिकन कंपनी है जो सॉफ्टवेयर बनाती है आईटी नेटवर्क्स, सिस्टम्स और इंफ्रास्ट्रक्चर को मैनेज करने के लिए। इस कंपनी के करीब 3 लाख कस्टमर्स हैं दुनिया भर में, जिनमें ऑलमोस्ट सारी फॉर्च्यून 500 कंपनियां आती हैं और बहुत सारे गवर्नमेंट एजेंसीज। हम ये बोलें तो गलत नहीं होगा कि सोलरविंड्स के सॉफ्टवेयर्स ऑलमोस्ट सर्वव्यापक हैं।
इन तीन लाख कस्टमर्स में से करीब तैंतीस हज़ार कंपनियां और गवर्नमेंट एजेंसीज सोलरविंड्स का ओरायन प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं। यही प्लेटफॉर्म हैक हुआ था और इसमें ही हैकर्स ने बैकडोर लगाया था। बेसिकली हैकर्स ने सप्लाई चेन अटैक का इस्तेमाल किया था to hack SolarWinds. Supply chain attack में अटैकर अपने टारगेट के पास आ रहे हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर को उसकी सोर्स पर ही या रास्ते में इन्फेक्ट कर देता है। तो जब वो इन्फेक्टेड हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर टारगेट इंस्टॉल करता है तो अटैकर को टारगेट में एक्सेस मिल जाता है। सोलरविंड्स के केस में हैकर्स ने ओरायन सॉफ्टवेयर के जो भी अपडेट्स मार्च 2020 से जून 2020 तक रिलीज़ हुए, उन्हें इन्फेक्ट कर दिया था। तो जब किसी कंपनी या गवर्नमेंट एजेंसी ने वो सॉफ्टवेयर अपडेट्स इंस्टॉल किए तो उनके सिस्टम्स में हैकर्स को एक्सेस मिल गई थी। अब एक्सपर्ट्स बोल रहे हैं कि ये हैकर्स काफ़ी पेशेंट और केयरफुल थे। उन्होंने सोलरविंड्स के सॉफ्टवेयर से जो एंट्री मिली थी उसका यूज़ करके और भी बैकडोर्स बना दिए थे to retain access even after these companies or government agencies installed non-infected versions of Orion software. और हैकर्स के पास ऑलमोस्ट नौ महीने थे to create new backdoors and steal information. अब इवन दो सोलरविंड्स ने अपडेट्स और पैचेस रिलीज कर दिए हैं वो बैकडोर्स बंद करने के लिए, हैकर्स के बनाए हुए और बैकडोर्स और एंट्री पॉइंट्स ढूंढने और बंद करने में बहुत टाइम लगेगा। अब सवाल उठता है कि ये हैकर्स थे कौन? जो प्राथमिक तहकीकात हुई है उससे सारी उंगलियां hacker group A P T twenty nine उर्फ कोजी बेयर की तरफ उठाई जा रही हैं। कोजी बेयर को रशियन इंटेलिजेंस एजेंसी से लिंक्ड माना जाता है। माइक्रोसॉफ्ट से लेकर FireEye तक सब यही बोल रहे हैं कि इस अटैक की सोफिस्टिकेशन देखकर यही लगता है कि इसके पीछे किसी राष्ट्र का हाथ है। रशिया ने ऑब्वियसली ये सब डिनाई किया है। अब बात करते हैं कि कौन-कौन हैक हुआ है इस सोलरविंड्स अटैक में। सोलरविंड्स ने बताया है कि इसके करीब अठारह हज़ार कस्टमर्स ने इन्फेक्टेड सॉफ्टवेयर अपडेट्स इंस्टॉल किए थे। अब ये माना जा रहा है कि हैकर्स ने वो सारे अठारह हज़ार कस्टमर्स का डेटा एक्सेस नहीं किया, बल्कि उनके टारगेट पहले से ही चुने हुए थे। अभी तक की रिपोर्ट्स के अनुसार यूएस के department of homeland security, state, treasury और energy, national institutes of health, national nuclear security administration और parts of Pentagon and commerce departments hack किए गए हैं। इनके साथ साथ एक थिंक टैंक वोलेक्सिटी और सिस्को एंड माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनियां भी हिट हुई हैं।
माइक्रोसॉफ्ट ने यह भी बोला है कि इसके 40 कस्टमर्स जो डिफेंडर एंटीवायरस यूज़ करते हैं उनके सिस्टम्स में भी इन्फेक्शन के साइंस दिखे हैं और कंपनी उन सबको इन्फॉर्म कर रही है। इसके अलावा इन्वेस्टिगेशंस चल रही हैं और आने वाले हफ्तों और महीनों में और भी नाम सामने आएंगे। अब बात आती है कि हैकर्स क्या चुरा पाए इन 9 महीनों में। FireEye के केस में तो कंपनी ने बोल दिया है कि उसके हैकिंग टूल्स चोरी हुए हैं और गवर्नमेंट एजेंसीज के केस में ये पता करने में महीनों और सालों लग सकते हैं कि हैकर्स ने क्या-क्या चुराया है। इसलिए अभी ये नहीं पता कि इन 9 महीनों में हैकर्स ने क्या-क्या समेट लिया। तो ये था सोलरविंड्स हैक के बारे में सब कुछ जो हम अभी तक जानते हैं। आगे आने वाले दिनों में और भी कई सारी चीज़ें पता चलेंगी और maybe we'll know exactly what all hackers stole. अभी भारत से कोई खबर नहीं है कि अपने देश से भी कोई हैक हुआ है या नहीं। अमेरिका की तरह भारत में भी बहुत सारी कंपनियां सोलरविंड्स का इस्तेमाल करती हैं। मे बी कुछ गवर्नमेंट एजेंसीज में भी ये यूज़ हो रहा है, पर अभी ये इन्फॉर्मेशन निकल कर सामने नहीं आई है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना मत भूलिए और ऐसे ही और वीडियोस के लिए Byte Gyan को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली बार। Thank you.